हेलो दोस्तों, मेरे YouTube channel study with Sachin में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको इस वीडियो में सिंधु घाटी सभ्यता और हड़प्पा सभ्यता से related most important repeated questions बताऊंगा, जो कि आने वाले एग्जाम में भी पूछे जा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर एक शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि सभ्यताएँ हमारी काफ़ी सारी हैं, जैसा कि आप इसमें देख पा रहे हैं, लेकिन जो एग्ज़ाम रिलेटेड इंपॉर्टेंट है वो सिर्फ दो ही हैं। वो कौन सी हैं? हड़प्पा और मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो सिंधु नदी के किनारे स्थित है और हड़प्पा रावी नदी के किनारे पर स्थित है, जैसा कि आप इस फोटो में देख पा रहे हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर वन शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन में पूछा गया है कि सिंधु घाटी सभ्यता की मुख्य विशेषता क्या थी। तो सिंधु घाटी सभ्यता की मुख्य विशेषता व्यवस्थित शहरी जीवन थी। व्यवस्थित शहरी जीवन इसलिए थी क्योंकि ये लोग अपने घर मकान को बनाने के लिए ईंटों का प्रयोग करते थे, जैसा कि आप इस वाली पिक में देख सकते हैं। और ये जो आप बीच में देख रहे हैं ये द ग्रेट बाथ है, जिसे स्नानागार कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर टू में पूछा गया है कि देवी माता की पूजा किससे संबंधित थी। तो देवी माता की पूजा सिंधु घाटी से संबंधित थी। सिंधु घाटी सभ्यता यहाँ से लेके सारे में फैली हुई है, यहाँ तक ये सिंधु घाटी आती है, फिर ये आगे चल बढ़ जाती है, यहाँ से ये कई पार्ट में डिवाइड हो जाती है, चेनाब, रावी, सरयू नदी। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। अब क्वेश्चन तीन में पूछा गया है कि मोहनजोदड़ो में सबसे बड़ा भवन कौन सा था। तो मोहनजोदड़ो में सबसे बड़ा भवन धान्यागार था। धान्यागार वो होता है जिसमें वो इस सभ्यता के लोग अपना गेहूं, चावल एक्सेट्रा जो भी रखते थे। तो ये है धान्यागार इस वाली फ़ोटो में। ये उतरने की सीढ़ियाँ हैं और ऐसे इसमें जाकर वो कहीं पे अपना स्टोर करते थे गेहूं, चावल, जो भी दाल है। और ये जो राइट वाली फ़ोटो है, राइट वाली फ़ोटो में आप ये देख पा रहे हैं, ये है ग्रेट बाथ स्नानागार, जो कि मैंने आपको क्वेश्चन नंबर वन में बताया था। तो दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है। क्वेश्चन नंबर फोर में पूछा गया है कि हड़प्पा सभ्यता का सर्वप्रथम खोजकर्ता कौन था। तो हड़प्पा सभ्यता का सर्वप्रथम खोजकर्ता दयाराम साहनी थे। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर पाँच में पूछा गया है कि किस ज़िले में मोहनजोदड़ो स्थित है। जैसा कि आप यहाँ पिक में देख पा रहे हैं कि मोहनजोदड़ो यहाँ पर स्थित है और ये वाली जो लाइन है ये भारत है और ये पाकिस्तान है। तो ये पाकिस्तान में स्थित है। और ये पाकिस्तान में कहाँ पर स्थित है? पाकिस्तान के सिंध प्रांत के लरकाना में स्थित है। तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। इसका आंसर सिंध नहीं है, पाकिस्तान के सिंध प्रांत के लरकाना लरकाना में स्थित है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि कौन सी है? तो सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि अभी तक किसी को पता नहीं चली है, तो इसका आंसर भी है अज्ञात। क्वेश्चन नंबर सात में पूछा गया है कि सिंधु अर्थव्यवस्था की क्या ताकत थी? तो सिंधु अर्थव्यवस्था की ताकत कृषि थी। वो बैलों का उपयोग करते थे, खेती करते थे और खेती करते थे इसलिए वो गेहूं चावल उगाते थे और इसलिए ही उनके यहाँ पे धान्यागार बना हुआ था जिसमें वो चीज़ों को स्टोर कर कर रखा करते थे। क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता में कालीबंगा निम्नलिखित में से किसके लिए प्रसिद्ध है? कालीबंगा भी उन्हीं सभ्यताओं में से एक सभ्यता है और ये थे मिट्टी के पात्र के लिए प्रसिद्ध। ये जो आप मिट्टी के पात्र देख पा रहे हैं ये इसी कालीबंगा से मिले हुए हैं। क्वेश्चन नंबर नौ देखते हैं, प्राचीनतम भारतीय सभ्यता का नाम बताइए। तो प्राचीनतम भारतीय सभ्यता सिंधु घाटी सभ्यता है। ये आप यहाँ पे पिक टू में देख पा रहे हैं कि ये सिंधु नदी है और इसी नदी में से इसकी सहायक नदियाँ निकल रही हैं, चेनाब, झेलम, रावी, सतलुज। और ये जो पहली फ़ोटो है ये है ग्रेट बाथ हड़प्पा सभ्यता का। और अगर आपसे पूछा जाए कि विश्व की प्राचीनतम सभ्यता का नाम बताइए तो आपको बतानी है मेसोपोटामिया की सभ्यता। ये विश्व की प्राचीन सभ्यता है और सिंधु घाटी सभ्यता है भारत की। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर दस, सिंधु घाटी का कौन सा एक स्थल पाकिस्तान में स्थित है? तो ये जो हिस्सा है ये पाकिस्तान है और यहाँ पे एक हड़प्पा दिया हुआ है, तो Harappa option number D, option number D इसका आंसर है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, सिंधु घाटी सभ्यता के लोग किसकी पूजा करते थे? तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग पशुपति की पूजा करते थे, यानी कि शिव की। और ये जो आप इसमें फोटो देख पा रहे हैं ये वहाँ से खुदाई में मिली एक मूर्ति है पशुपति की, यानी कि शिव भगवान की। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर बारह में पूछा गया है कि सिंधु घाटी सभ्यता में धोलावीरा किसके लिए प्रसिद्ध है? तो धोलावीरा इन्हीं सभ्यताओं का एक प्राचीन नगर है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये लिखा धोलावीरा। तो धोलावीरा प्रसिद्ध था जल संरक्षण के लिए। ये जो आप फोटो देख रहे हैं ये धोलावीरा की है, जहाँ पे वो अपने जल को संरक्षित रखते थे। ये उतरने के लिए सीढ़ियाँ सीढ़ियाँ बनाई गई हैं, वो पानी भर कर ले जाते होंगे। क्वेश्चन नंबर तेरह में पूछा गया है कि हड़प्पा स्थल मांडा किस नदी के किनारे स्थित है? तो हड़प्पा स्थल मांडा चेनाब नदी के किनारे स्थित है। ये रहा मांडा। इस वाली अगर फ़ोटो में आप देख पाएँ फ़ोटो टू में, तो यहाँ मांडा है और ये किस नदी के किनारे स्थित है? चेनाब नदी, इस नदी के किनारे। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर चौदह में लिखा गया है कि किस हड़प्पा कालीन स्थल से हल्का टेराकोटा प्राप्त हुआ है? तो हल्का टेराकोटा प्राप्त हुआ है बनवाली से। बनवाली कहाँ पर है? इस तरफ, ये रहा बनवाली। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह में पूछा गया है कि हड़प्पा नदी पर किस नदी के किनारे स्थित है? हड़प्पा आप देख पा रहे हो, अगर मैं इसे जूम कर दूं तो हड़प्पा कहाँ स्थित है? ये रहा। और ये किस नदी के किनारे स्थित है? ये रही रावी नदी। तो ये रावी नदी के किनारे पर स्थित है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर सोलह में पूछा गया है कि कांस्य की नृतिका की मूर्ति किस सभ्यता में पाई गई? तो कांस्य की नृतिका की मूर्ति ये जो आप देख पा रहे हैं ये सिंधु घाटी की सभ्यता में पाई गई। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर सत्रह में पूछा गया है कि सिंधु घाटी सभ्यता का एक नगर शतुगई किस देश में है? तो शतुगई आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये अफगानिस्तान में पड़ता है। ये रहा पाकिस्तान, ये इंडिया और ये अफगानिस्तान। तो ये कहाँ स्थित है? अफगानिस्तान में। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर अठारह, क्वेश्चन नंबर अठारह में पूछा गया है कि mohanjodaro का स्थानीय नाम क्या था? तो ये आप फोटो फिर से आ गई है, ये ग्रेट बात है, अब तो आपको याद भी हो गया होगा, ये फ़ोटो वैसे भी कई बार आ गई है। यह है ग्रेट बात स्नानागार। तो mohanjodaro का स्थानीय नाम क्या था? mohanjodaro का स्थानीय नाम है मृतकों का टीला। mohanjodaro का मतलब ही मृतकों का टीला है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, कौन सी धातु हड़प्पन सभ्यता में नहीं पाई गई? तो हड़प्पन सभ्यता में अभी तक लोहा नहीं पाया गया है। क्वेश्चन नंबर बीस में पूछा गया है कि सिंधु घाटी सभ्यता का एक बंदरगाह शहर कौन सा था? तो सिंधु घाटी सभ्यता का एक बंदरगाह शहर कौन सा था? वो था लोथल, जो कि गुजरात में है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। लोथल कहाँ पर है? गुजरात में। क्वेश्चन नंबर इक्कीस में पूछा है कि किस हड़प्पाकालीन स्थल से जुताई, जुताई आएगा यहाँ पर, जुताई वाले क्षेत्र के साक्ष्य मिले हैं। कालीबंगा में जुताई के साक्ष्य मिले हैं। ये रहा कालीबंगा, और ये कहाँ पर स्थित है? राजस्थान में। क्वेश्चन नंबर बाईस में पूछा गया है कि पाकिस्तान के किस प्रांत में प्राचीन सभ्यता का एक स्थल mohanjodaro स्थित है? तो mohanjodaro कहाँ पर है? यहाँ पर पाकिस्तान में। और पाकिस्तान के कहाँ पर स्थित है? पाकिस्तान के सिंध प्रांत में लरकाना। लरकाना तो दिया हुआ नहीं है, तो इसका आंसर ऑप्शन डी है, सिंध। आशा करता हूँ मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.